पिछले तीन दिन से हम देख रहे हैं कि वसंदरा राजे की बीजेपी सरकार राजस्थान में अगर किसी को दर्ती है तो वो है अमारी किसान सभा और किसी को दर्ती नहीं है यह हमने आज समोद करके दिखाया है किसान सभा के भूत पूर वाकिल भारती अध्यक्र कॉम्रे रामरा राम जी को इन्होंने बहुत बेशर्मी के साथ गिरफतार किया कुम्रे बेमाराम को गिरफतार किया कुम्रे हिस्थ बेनिलाल को उन्होंने गिरफतार किया हमारे राजस्तान के एक हजार के ज़्यादा हमारे मेताओं को गिरफतार किया आज हम यहां एलान करना चाहते हैं, जब तक किसान समा के हमारे मेताओं को रियान नकर दिया चाया, तक यह खेड़ाओं हम उठाएंगे नहीं, यह आज हम यहां कहना चाहते हैं। आज पूरे भारत में किसानों का करजा माफ करने के लिए किसना पैसा लगेगा? बहुत हो गया तो 12 से 15 लाग करोड रुपे लगेंगे। यह देने के लिए आज उनकी तैयारी नहीं है, लेकिन किसका करजा माफ किया जाता है? नीरव मोदी का ललिक मोदी भाग गया विदेश में आपने देखा है। इनके पास में हिव्वत नहीं है, ये ध्यान में रखना चाहिए। ये सभी उत्योपती जो हमारे देश को चलाते हैं, भाजबा की राज्य सरकार को और केंद्य सरकार को चलाते हैं। आज इनके खिलाफ और ये पूरे सरकार के खिलाफ हमारे पूरे भारत के किसानों का करजा माफी का अंदोलान, पूरता आज जब तब काम्याब नहीं होगा, तब तक हमारा अंदोलान ये खते हैं। ये आज हम यहाँ कहना चाहते हैं, हम आज एलाम करते हैं, नवेंबर के विदान सबाद चुनाओं में, भाजप का एक भी विदायत आज चुनके विदान सबाद में नहीं जाएगा, ये आज हम को यहाँ सहे करना है, भारतियो किशान सबाद चिंदाबाद, मस्दोर किशाべकता चिंदाबाद, इंकलाब इंकलाब इंकलाब